हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr. Alka associate professor हूँ जीडी गर्ल्स कॉलेज में। आपकी जूलॉजी क्लास में ले रही हूँ पेपर थर्ड की, और जो टॉपिक आज हम डिस्कस करेंगे वो है इंसेक्ट्स एंड their management, कीट एवं उनका प्रबंध। तो बच्चों चलिए इस टॉपिक को हम करते हैं, बहुत ही इजी सा टॉपिक है। अधिकतर जो कीट होते हैं वो मनुष्य के लिए उपयोगी होते हैं और कुछ मनुष्य के उपयोग में आने वाली हर प्रकार की खाद्य या अखाद्य वस्तुओं को नुकसान पहुंचाते हैं। ये कीट जो फसलों को, अन्न को, खाद्यान्नों को नष्ट करते हैं या नुकसान पहुंचाते हैं, हानिकारक कीट कहलाते हैं या नाशक कीट या नाशी कीट कहलाते हैं और फिर इंग्लिश में insect पेस्ट कहलाते हैं। संसार में जो है नाशक कीटों की एक हज़ार से अधिक जातियां हैं जो कि नुकसान पहुंचाने वाली हैं और ये जो कीट हैं ये वर्ग इंसेक्टा में आते हैं और इसके इंसेक्टा की जितनी भी वो हैं ऑर्डर्स हैं, तो उनमें से जो ऑर्डर नाशी कीट के हैं वो हैं कॉलियोप्टेरा, लेपिडोप्टेरा और हेमिप्टेरा के जो मेंबर्स हैं वो इंजूरियस इंसेक्ट्स हैं या insect पेस्ट में आते हैं। तो फसल को नुकसान पहुंचाने वाले, पेड़ पौधों को नुकसान पहुंचाने वाले या फिर स्टोर्ड ग्रेन होता है, भंडारित अनाज जिसको बोलते हो आप वो, या फिर घर में जो चीज़ें होती हैं, हमारे किचन में जो चीज़ें होती हैं उनको नुकसान पहुंचाने वाले, मनुष्य को नुकसान पहुंचाने वाले, पशुओं को नुकसान पहुंचाने वाले कीड़े होते हैं। तो ये सब insect पेस्ट है, इनकी बात करेंगे। कई जो insect पेस्ट हैं वो डायरेक्टली नुकसान पहुंचाती हैं और कई इनडायरेक्ट रूप में पहुंचाती हैं। इनडायरेक्ट रूप में तो ऐसे कि वो पौधों को बीमारी लग जाती है, इंसानों को बीमारी लग जाती है और उसमें अपने रोगाणु फैला देते हैं ये। और डायरेक्टली ऐसे कि पौधे के अंगों का नुकसान कर देते हैं, जैसे पत्तियां खा जाती हैं या जड़ों को नुकसान पहुंचा देते हैं। तो ये insect पेस्ट। तो, तो आर्थिक महत्व के जो कीड़े हैं, आर्थिक महत्व में सब तरह के की, की आते हैं कीट, जो लाभकारी भी, हानिकारक भी, हेल्पफुल भी, सब आएंगे। तो आर्थिक महत्व के कीड़ों को तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया है। पहला जो है बच्चों वो है बेनिफिशियल इंसेक्ट्स, लाभकारी कीट। दूसरा है हेल्पफुल इंसेक्ट्स या सहायककारी कीट, और तीसरा है हानिकारक कीट, हार्मफुल कीट जिसको बोलते हैं, हार्मफुल इंसेक्ट्स। तो आज हम जिस जिन कीटों की बात करेंगे वो है बेनिफिशियल इंसेक्ट्स। ये जो बेनिफिशियल इंसेक्ट्स हैं ये मनुष्य को लाभ प्राप्त करने के आधार पर इन बेनिफिशियल इंसेक्ट्स को दो भागों में डिवाइड किया गया है। पहला तो ऐसे इंसेक्ट्स जो कि कुछ प्रोडक्ट हमें देते हैं, उत्पादी कीट कहलाते हैं या प्रोडक्टिव इंसेक्ट्स कहलाते हैं, और कुछ कीट जो है हमारी सहायता करते हैं इनडायरेक्ट डायरेक्ट वे में, तो वो सहायक कीट कहलाते हैं। तो उत्पादी कीट जो हैं, ये कीट अपने जीवन काल में किसी प्रकार के पदार्थ का उत्पादन करते हैं जिसको मनुष्य ग्रहण करता है या उसको उपयोग में लाता है। और इन कीटों द्वारा बनाए गए पदार्थों में जैसे शहद हो सकता है, रेशम हो सकता है, लाख हो सकता है। मैंने आपको बताया ना लैक कल्चर, वो भी कीड़े से होता है। सैरीकल्चर ये भी रेशम के कीट से होता है। मधुमक्खी पालन से शहद प्राप्त होता है। तो ये जो हैं ये लाभकारी प्रोडक्ट्स हैं जो कि हमें कीटों के द्वारा प्राप्त होते हैं। और ये मधुमक्खी, रेशम के कीड़े और लाख के कीड़े से प्राप्त होते हैं हमें। और इन्हें बाज़ार का बाज़ार का बाहर के देशों में भी निर्यात किया जाता है। बाज़ार में तो बिकते ही हैं ये बच्चों, लेकिन अगर ज़्यादा मात्रा में आ जाते हैं तो इनका निर्यात भी किया जाता है। अब ऐसे कीटों की बात करेंगे जो कि प्रकाश के स्रोत के रूप में होते हैं, लाइट इमिटिंग इंसेक्ट्स होते हैं। कहने का मतलब ये है प्रकाश देने वाले कीड़े। तो इनमें ये बीटल्स आते हैं, बग्स आती हैं, इनमें जुगनू कहलाते हैं। ये लाइट को जो होते हैं दीप्त कीट कहलाते हैं ये। और ये कोलेप्टेरा वर्ग में में है, इनको रखा गया है। और ये प्रकाश का उत्सर्जन करते हैं बच्चों, और प्रकाश का उत्सर्जन करते हैं और जीव संदीप्ति परिघटना जो है उसको दर्शाते हैं। लाइट को जलबुझ जलबुझ लाइट होती रहती है इनमें से, और बहुत ही अच्छे लगते हैं ये रात को। हमारे यहाँ तो अब नहीं है राजस्थान में, लेकिन अगर आप नॉर्थ ईस्ट में जाएंगे तो इस तरह की बग्स आपको उड़ती हुई दिख जाएंगी। वहाँ का अभी भी जो वहाँ की इकोलॉजी लॉजी है या इकोसिस्टम है बहुत अच्छा है, बहुत रिच है वहाँ का। तो ये बग्स अभी भी वहाँ पर हैं, राजस्थान में तो ये देखने को नहीं मिलते। ये लाइम लाइट एमिटिंग जो इंसेक्ट्स हैं ये, तो इनमें एक प्रकार का पदार्थ होता है जो कि प्रकाश की किरणें देता है, और ये प्रकार, ये जो पदार्थ है ये ल्यूसीफेरिन कहलाता है। और ये कीट भी एक विशेष प्रकार की कोशिकाओं से बनते हैं जो कि प्रकाश जनक उत्तक में स्थित होती हैं। और कीट के शरीर में प्रकाश के लिए रिफ्लेक्टर पाया जाता है जो कि एक प्रकार के सफ़ेद पदार्थ से बनता है, और और यह पदार्थ जो होता है फोटोजेनिक भाग के पीछे स्थित कोशिकाओं द्वारा स्रावित होता है। और इन प्रकाश देने वाले कीड़ों का जो कीड़ों से आभूषण भी बनते हैं, ज्वेलरी में ये काम आते हैं, और इसके अलावा ये फोटोग्राफी आदि में भी उपयोग में लिए जाता है। अब कई कीड़े ऐसे भी होते हैं बच्चों जिनसे कि रंग प्राप्त होता है, तो कीट वर्णक के स्रोत हैं। तो इनमें कॉन्चिनियल नाम का एक बहुत ही आ, सुंदर कलर प्राप्त होता है, कार्मिन रेड कलर। ये मिलीबग से प्राप्त होता है। मिलीबग जब सूख जाती हैं तो इनके शरीर से ये कार्मिन रेड प्राप्त किया जाता है, कार्मिन रेड कलर।
प्राप्त किया जाता है। और ये जो कलर है ये कॉस्मेटिक्स में यूज़ होता है, केक को सजाने में यूज़ होता है। इसके अलावा औषधियों को रंगने में भी इसका काम में लिया जाता है और इसको काली खांसी में भी इसको औषधि की तरह काम में लिया जाता है। अब है कीटों का औषधीय महत्व। ऐसे कीट जो जिनका कि मेडिसिनल वैल्यू है जिनकी, तो इसमें हम बात करेंगे, हमें जैसे हाउस फ्लाई की बात करेंगे तो मक्खियों के जो मैगेट, मैगेट जो है, मक्खियों का जो लार्वा होता है वो मैगेट कहलाता है। वो मधुमक्खी एवं जो ब्लिस्टर बीटल्स होते हैं इनका औषधीय महत्व है। तो घरेलू मक्खी का किस तरह से ये मैं बताती हूँ आपको। तो घरेलू मक्खियों के जो मैगेट हैं उनमें एक पदा एक प्रकार का पदार्थ पाया जाता है जिसे एलेंटोइन कहते हैं। ये घाव को भरने के काम आता है। इसके अलावा ब्लिस्टर बीटल है, उसके अंदर एक प्रकार का पदार्थ पाया जाता है कैंथरिडिन, जो कि उनमें ना रक्त में मिला रहता है और ये कुछ रोगों के आंतरिक रूप से उपचार हेतु उपयोग में लिए जाते हैं। तो और इसमें जो है जनन तंत्र वगैरह के जो रोग होते हैं उनमें ये काम में लिया जाता है। इस अब है कीट पिटिकाएँ या insect गॉल्स। ये जो इंसेक्ट्स हैं बच्चों, अगर आप पेड़ पौधों को गौर से देखोगे तो पेड़ पौधों पर थोड़े से ऐसे फफोले से, ऐसे ब्लिस्टर्स से दिखाई देते हैं, तो वो इंसेक्ट्स की वजह से होते हैं, उनके अंदर कीड़े रहते हैं। तो ये जो insect गॉल्स हैं इनकी बात करते हैं हम। तो कुछ कीड़े जो हैं पेड़ पौधों में पिटिका का निर्माण करते हैं या गोल सा कुछ स्ट्रक्चर बनाते हैं और उन्हें पेड़ पौधों को नुकसान पहुंचाते हैं। इसके साथ साथ ये कीड़े बहुत ही उपयोगी पदार्थ भी उत्पन्न करते हैं, जैसे एलेपोगॉल, जो एक शक्तियुक्त वेजिटेबल एस्ट्रोजन टॉनिक और कुछ जहरीली चीज़ों के लिए भी एंटीडोट का ये काम करते हैं ये गॉल्स। अब टॉन काम करते हैं। और ये जो पिटिका होती है इसका उपयोग स्याही बनाने के काम में भी लिया जाता है। अब ऐसे इंसेक्ट्स जो कि मनुष्य अपने भोजन में उनको काम में लेता है, हमारे इंडिया में तो इस तरह का नहीं है चलन, लेकिन इंडिया से बाहर कई देश ऐसे हैं जो कि कीड़े मकोड़ों को अपने भोजन में शामिल किया हुआ है उन्होंने। तो बहुत से देश जो हैं इन कीटों को भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। जैसे मैक्सिको है, उसमें जो एक्वेटिक बग्स हैं वो खाई जाती हैं। जमैका, ये देश का नाम है जमैका। यहाँ के लोग जो है क्रिकेट, झींगुर जिसको बोलते हैं, अगर कोई मेहमान आता है, स्पेशल मेहमान, तो उसे पूरी प्लेट उनको पेश करते हैं और अपना बड़ा प्राइड की बात समझते हैं, गौरव की बात समझते हैं। और भारतीय लोग भी चींटियों को, टिड्डों और मक्खी के लार्वा, प्यूपा खाते हैं। भारतीयों में स्पेशली नॉर्थ ईस्ट में अगर आप जाएंगे बच्चों तो वहाँ पे इस तरह की इनको खान पान की आदत होती है इनकी। अब टर्की, ईरान, इराक में एफिड्स के द्वारा उत्सर्जित जो मीठा शहद है वो खाया जाता है। अब है कीट जो है पॉलिनाइज़र के रूप में भी सहायता करते हैं मनुष्य की। तो बड़े बड़े पौधों में जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन परागण द्वारा होता है और पोलन को एक फूल से दूसरे फूल की जो स्टिग्मा है तक ले जाने का कार्य जो है मुख्यतः कीड़े ही करते हैं। और जैसे ही, जैसे कीड़े ही करते हैं, जैसे अंजीर के जो परागण है वो एक कीट जो है वो फिग वास्प जो कि परजीवियों द्वारा होता है इनमें परागण अंजीर में। और अगर ये ना हो फिग वास्प तो फिर अंजीर जो है वो नहीं बनेगा फल। अब ये जो बेनिफिशियल इंसेक्ट्स हैं वो अब यहीं मैं समाप्त कर रही हूँ। अब हम नेक्स्ट जो हमारा वीडियो होगा, टॉपिक होगा हमारा हेल्पफुल इंसेक्ट्स। अभी इतना ही students, thank you very much.